ब्लॉक्बस्टर फिल्म गदर में सनी देओल का यह बेटा हो गया बड़ा रियल बाप का नाम जानकर चौक जाएंगे आप बलेवुड में शुरुवाती दौर से ही चाइल्ड एक्टर्स का बड़ा रोल रहा है चाहे उसमें वह किसी एक्टर के बच्पन का रोल हो या फिर बेटे का किरदार ऐसे में सनी देओल की ब्लॉक्बस्टर फिल्म गदर में उनके बेटे चरनजीत का रोल करने वाला यह चाइल्ड एक्टर अब बड़ा हो गया है और हंडस्मनेस में किसी एक्टर से पीछे नहीं है आये देखते हैं इनकी कुछ तस्वीरें बतादें कि साल 2001 में आई फिल्म गदर ने सिनेमा घरों में तहलका मचा दिया था इतना ही नहीं फिल्म के सभी गाने भी सुपर हिट साबित हुए थे फिल्म ने कमाई में भी बॉक्स ओफिस पर कई रीकॉर्ड तोड़े फिल्म को हिट करने में हर किरदार का उतना ही बड़ा हाथ था जितना की लीड एक्टर और एक ट्रेस का रहा लेकिन इन सब के बावजूद फिल्म में एक एक्टर और था जिसने अपनी एक्टिंग से सब को दीवाना बना दिया था बात कर रहे हैं फिल्म में चाइल्ड एक्टर का रोल करने वाले उतराक्ष शर्मा की उतराक्ष अब 23 साल के हो गए हैं और अपनी गुड लोकिंग के चलते किसी एक्टर से कम नहीं है उतराक्ष का जन्म 22 माई 1994 को महराष्टर में हुआ था और वे गदर सिंग साहेव दग्रेट और अपने जैसी सुपर हिट फिल्म के डायरेक्टर अनेल शर्मा के बेटे हैं गदर एक ट्रेम प्रसंद पर आधारित फिल्म थी जिसमें सनी दियोल और नियुक मर एक ट्रेस अमीशा पटेल की एक्टिंग को बहुत सराहा गया था फिल्म में विलेन के किरदार में अम्रीश कुरी ने एक बार फिर अपने दमदार अभिने से लोगों का ध्यान अपनी और खीचा था शायद ही आपको पता हो कि उतराक्ष बॉलेवुड में बड़ और एक्टर एंट्री करने जा रहे हैं उतराक्ष के पिता अनेल शर्मा फिल्म जिनियस को डाइरक्ट कर रहे हैं और साल 2017 में फिल्म का पोस्टर भी रिलीज किया गया था खबर है कि यह फिल्म इसी साल रिलीज होगी